हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नए वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं POST BOX और POST BAG के बारे में। तो लगभग हम 30 के करीब IMPORTANT क्वेश्चंस करेंगे जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं और साथ में अगर आपको लगे किसी क्वेश्चन का आंसर गलत बताए जरूर इस चीज़ के लिए आप कमेंट कीजिएगा और साथ में मैं क्वेश्चन बोलूँगा, साथ साथ में अपने आंसर ज़रूर चेक करते रहिएगा कि आपको कितने आते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, the applicant should specially state in the application the exact nature of the business which should be duly certified by two respective respected person not connected with him in any way and furnish full particulars of his business address. This will be not insisted upon in case of। यहाँ पे क्या बोला गया है हमारे पास कि आवेदन को जो आवेदक होता है उसको क्या करना चाहिए, आवेदन में स्पष्ट रूप से व्यवसाय की सही प्रकृति का उल्लेख करना चाहिए, यानी कि उसका एग्जैक्ट बिजनेस है क्या उस चीज़ के बारे में उसको आवेदन में बताना चाहिए। और उस आवेदन को क्या किया जाना चाहिए, सम्मानित दो सम्मानित व्यक्तियों से क्या करना चाहिए, प्रमाणित करवाना चाहिए जो कि किसी भी तरह से उससे जुड़े हुए नहीं होने चाहिए, ठीक है। और साथ में क्या बोला गया है कि अपने जो उसका व्यवसाय है उसके पूरे उसका पूरा वितरण उसमें देना चाहिए आवेदन में कि उसका व्यवसाय एक्चुअल में है क्या और उसके व्यवसाय का जो नेचर है वो क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया कि this will not be insisted upon in case of, और ये वाला हमारे पास जो है किससे नहीं जुड़ा हुआ, यानी कि किसे इस चीज़ को करने की ज़रूरत नहीं है कि वो दो रिस्पेक्टेबल विटनेस से इसको प्रमाणित करवाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास ऑप्शंस क्या बोली गई हैं, government institutions, semi government institutions, private parties known to the post master, private parties which failed to establish their identity to the satisfaction of the post master. तो यहाँ पे सबसे पहले बोला गया अगर कोई सरकारी संस्थान है उसको ऐसा करवाने की ज़रूरत नहीं है, अर्ध सरकारी संस्थान है उसको ऐसा करवाने की ज़रूरत नहीं है, POST मास्टर जिनको जानता है, ठीक है, जिनको POST मास्टर निजी तौर पर जानता है उनको भी नहीं है, या फिर ऐसी निजी पार्टियों के मामले में जिन्हें POST मास्टर क्या करता है कि POST मास्टर को वो अपनी पहचान करवाने में असंतुष्ट रहती हैं, तो ऐसी पार्टियों में देखिए हमारे पास ऐसा करवाने की ज़रूरत किसी को नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन बोली है first only, first and third only, first second and third only, first second third fourth only. तो हमारे पास इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, देखिए हमारे पास ऐसा करवाने की ज़रूरत किसे नहीं है, जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होंगे, सेमी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस होंगे और प्राइवेट पार्टीज जो हमारे पास POST मास्टर की नोन होंगी, यानी कि फर्स्ट सेकंड और थर्ड इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, आप इसको जरूर समझ लीजिएगा और वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन है। ये हमारे पास जो फर्स्ट लाइन है कि applicant should specially state in the application exact nature of the business which would be duly certified by two respective respected person not connected with him any way and furnish full particular of the business address. ये वेरी वेरी IMPORTANT लाइन है, इसमें से भी क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया, what is the rent for post box and post bag. देखिए अगर तो एंड लगा हुआ है यानी कि दोनों का आपसे पूछा हुआ है, POST BOX और POST BAG का, when taken together for three calendar months और पार्ट there of. तो POST BOX और POST BAG अगर दोनों एक साथ लिए जाते हैं तो हमारे पास तीन माह के लिए उसका किराया क्या होगा। तो चलिए यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, ऑप्शंस बोलेंगे fifty rupees, eighty rupees, one hundred या फिर वन फिफ्टी रुपीज़। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हमारे पास एट्टी रुपीज़।
अस्सी रुपये लगेंगे अगर आपने दोनों को तीन माह के लिए किराए पर लेना है। नेक्स्ट बोला गया who supplies the delivery ticket to the renter of a post box. तो देखिए अब हमने फ्रैंकिंग मशीन वाला टॉपिक किया था, उसमें हमने पढ़ा था विंडो डिलीवरी टिकट, इसमें आ रहा है डिलीवरी टिकट। दोनों में बहुत ज़्यादा फर्क है, दोनों का अलग अलग काम है, ठीक है। POST BOX के किराएदार को डिलीवरी टिकट की आपूर्ति कौन करता है, C P M G, P M G, divisional head या फिर POST मास्टर। देखिए रेंट कौन, रेंट पे हमारा जो POST BOX है उसको कौन देगा, हमारा POST मास्टर, जो भी संबंधित POST मास्टर होगा वो देगा, और डिलीवरी टिकट भी उसी के द्वारा इशू की जाएगी। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन आ जाएगी, आ जाएगी हमारे पास D. Post boxes are defined in clause number, तो जो POST BOX है उनको कौन से क्लोज में परिभाषित किया गया है, clause 45, clause 55, clause number 55 of post office guide part 2, none of the above. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये आएगा हमारे पास clause number 55 of post office guide part 1 में इनको डिफाइन किया गया है। Registered article bearing post box number of the renter of post box should be, एक POST BOX के किराएदार का POST BOX नंबर वाला एक पंजीकृत लेख होना चाहिए। डिलीवर्ड थ्रू POST BOX, उसे POST BOX के माध्यम से डिलीवर किया जाएगा। Delivered after sending a notice to the addressee, पता करने वाले को नोटिस भेजा जाएगा, उसके बाद आर्टिकल को डिलीवर किया जाएगा। Delivered at the post office through postman, डाकिए के माध्यम से डाकघर में उसका वितरण किया जाएगा। रिटर्न टू सेंडर। तो हमारे पास देखिए अगर कोई भी हमारे पास रजिस्टर्ड आर्टिकल आता है, अगर उसको POST BOX के नंबर पे भेजा गया है तो उसको क्या किया जाएगा, POSTMAN के थ्रू डिलीवर किया जाएगा। यहाँ पे जो सी ऑप्शन आ जाएगी, आ जाएगी C. What is the annual rent for a post box? Post bag का जो वार्षिक किराया है वो कितना है? देखिए हमारे पास POST BOX और POST BAG का जो वार्षिक किराया है वो दोनों का सेम है, यानी कि हमारे पास यहाँ पे ऑप्शंस बोली हैं 250, 350, 450, इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ना है, ऑप्शंस भी आपको ध्यान से देख लेनी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा, आएगा डी। ठीक है, हमारे पास जो POST BOX बैग होता है उसका जो वार्षिक किराया वन फिफ्टी रुपीज़ ऑप्शन में नहीं है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास सही हो जाएगी। What is the advantages of the post box? Post box के क्या फ़ायदे हैं? अगर कोई POST BOX लेता है तो वो किराया भरता है उस चीज़ का, बट उसको कुछ फ़ायदा भी होता होगा, तो यहाँ पे वही पूछा गया कि क्या उसको फ़ायदा है इस चीज़ का। The renter need not wait for postman on his beat delivery. तो किराएदार को क्या करना पड़ता है कि उसको डाकिए की प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ती है कि POSTMAN आएगा उसकी चिट्ठी लाएगा, ठीक है, कि और उसको देगा। तो सेकंड बोला गया post office gets revenue by the way of rent besides reductions in work load of postman. इससे क्या होता है हमारे पास कि एक तो POST ऑफिस को क्या मिलता है, रेवेन्यू मिल जाता है, ठीक है, उसका फ़ायदा हो जाता है कि उसको पैसे मिल रहे हैं POST ऑफिस को। और दूसरा क्या होता है हमारे पास कि जो हमारा काम है वो घट जाता है, जो POSTMAN का काम है वो कम हो जाएगा। उसके बाद बोला गया है safety of letters is entrusted, जो पत्र होते हैं उनकी सुरक्षा भी हो जाती है। ऑल ऑफ the above. तो ये सारे ही हमारे पास POST BOX के फ़ायदे हैं। ऑल ऑफ the above इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया what is the rent for a post box और post bag for one financial year. एक वित्तीय वर्ष के लिए POST BOX या फिर POST BAG का किराया क्या है। देखिए यहाँ पे अलग-अलग पूछा गया है कि POST BAG या फिर POST BOX दोनों में से एक के लिए rupees one fifty, one hundred, two hundred या फिर थ्री हंड्रेड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आएगा ये आएगा हमारे पास वन फिफ्टी रुपीज़ है। Who is responsible for the safe custody of key of post box given on rent to the renter. किराएदार को किराए पर दी गई POST BOX की चाबी की सुरक्षित अभिरक्षा के लिए कौन जिम्मेदार है? POST ऑफिस, रेंटर, मैसेंजर या फिर नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ये होगा हमारे पास बी, रेंटर जो होगा वही इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। उसका नेक्स्ट क्या बोला गया है, what is the rent for post box. तो यह क्वेश्चन हमारा हो गया है, इसका वन फिफ्टी आंसर आएगा। सॉरी यहाँ पे दोनों का पूछा गया, what is the rent for post box and post bag in the financial year. एक वित्तीय वर्ष में POST BOX और POST BAG दोनों का किराया कितना है, fifty rupees, one hundred, two fifty या फिर थ्री हंड्रेड। तो यहाँ पे दोनों का पूछा गया तो टू फिफ्टी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगी। नेक्स्ट बोला गया post bags are defined in clause number of post office guide part one. तो POST BAG जो है कौन से क्लोज में इनको परिभाषित किया गया है? Clause number 45, 56, 56 of post office guide part part two या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हमारे पास clause number 56 of post office guide part 1। Next बोला गया what is the meaning of post bag. Post bag का क्या अर्थ है? Article in a bag to the renter in locked condition. तो यहाँ पे बोला गया हमारे पास कि आर्टिकल्स जो होते हैं वो क्या किया जाता है, रेंटर को देने देते हैं। तो वो कैसे दिए जाते हैं, एक बैग में, और बैग जो होता है वो लॉक्ड कंडीशन में होता है, यानी कि उसके ऊपर ताला लगा हुआ होता है। Name of the bag in which postman carries letter while delivery. उस बैग का नाम है जिसमें डिलीवरी के समय डाकिया पत्र ले जाता है। Name of bag in which canvas bags are put together. उस बैग का नाम जिसमें कैनवस बैग एक साथ रखे जाते हैं। नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, articles in the bag to the renter in locked condition, ये होता है हमारे पास post bag. When the renter of a post box does not clear it for a week, जब एक POST BOX का किराएदार एक सप्ताह तक इसमें से लेटर्स नहीं निकालता है POST BOX में से, then क्या होता है? When the renter of post box does not clear it for a week, notice will be sent to him by ordinary post to clear the post box. Post box को खाली करने के लिए उसे क्या किया जाता है, एक साधारण ऑर्डिनरी डाक के माध्यम से नोटिस भेजा जाता है। सेकंड ऑप्शन बोली गई हमारे पास, notice will be sent to him by registered post to clear the post box. Post box को खाली करने के लिए उसे पंजीकृत डाक द्वारा नोटिस भेजा जाएगा। Articles will be delivered through postman. Postman के माध्यम से आर्टिकल्स की डिलीवरी की जाएगी। नो एक्शन is required, कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा। तो देखिए अगर हमारे पास रेंटर एक सप्ताह तक लेटर बॉक्स को क्लियर नहीं करता है तो उसको एक नोटिस भेजा जाएगा POST मास्टर के द्वारा, और जो POST हमारा नोटिस होगा वो कैसा होगा, रजिस्टर्ड POST होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास, सिंपल ये भी पूछ लिया जाता है कि वो नोटिस कैसा भेजा जाएगा, तो रजिस्टर्ड POST किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है which of the following articles addressed to other person और फर्म।
Care of post box numbers are delivered through post box. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक तो POST BOX के थ्रू जो रेंटर होता है उसके आर्टिकल्स डिलीवर किए जाते हैं, बट यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया कि रेंटर को छोड़कर और किन किन के आर्टिकल उस POST BOX के थ्रू डिलीवर किए जा सकते हैं। और यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट बोला गया articles addressed to a legitimate personnel of the firm renting the post box. तो यहाँ पे बोला गया हमारे पास कि POST BOX किराए पर लेने वाली फर्म के वैध कर्मियों को संबोधित लेख उसको उनको POST BOX के थ्रू डिलीवर किया जा सकता है। उसके बाद सेकंड बोला गया articles addressed to family members and the guests of the renter. उसके बाद बोला गया हमारे पास कि अगर कोई भी आर्टिकल आते हैं जो रेंटर है उसके फैमिली मेम्बर्स को या फिर उसके घर कोई रिश्तेदार आया हुआ है, गेस्ट आया हुआ है, उसके लिए। थर्ड बोला गया आर्टिकल एड्रेस्ड टुवार्ड्स ट्रेनी और inmates of the institution controlled by a recognised and known authority. उसके बाद क्या बोला गया हमारे पास किसी मान्यता प्राप्त और ज्ञात प्राधिकरण द्वारा नियंत्रित संस्थान के प्रशिक्षकों या फिर कैदियों के लिए संबोधित लेख। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट बोला गया articles addressed to you to a casual visitor and commercial representative staying with the renter. या फिर उसके बाद बोला गया हमारे पास कि किराएदार के साथ रहने वाले जो आकस्मिक आगंतुक होते हैं या वाणिज्य प्रतिनिधि होते हैं उनको संबोधित लेख है उनको भी किया जा सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या ऑप्शंस बोली गई हैं, first only, second and third only, second and fourth only, first second third and fourth only. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा, ये आएगा हमारे पास D, first second third and fourth only. ये सारे ही पॉइंट सही है। अगर POST BOX का किसी रेंटर ने किराए पर लिया है तो उस के थ्रू हमारे पास ये सारे इन सभी के लिए भी आर्टिकल जो हैं वो डिलीवर किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया हमारे पास, ये क्वेश्चन हमने कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास if the renter of post box is found to have furnished incorrect information while applying for the post box the post office will be. यदि किसी POST BOX के किराएदार को POST BOX के लिए आवेदन करते समय गलत जानकारी देते हुए पाया जाता है तो डाकघर होगा। तो यहाँ पे क्या बोला गया हमारे पास कि अगर POST BOX के लिए जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई गई है वो गलत प्रोवाइड कराई है तो इस चीज़ के लिए क्या किया जाएगा। Should withdraw the facility of post box intimate intimating the reason. कारण बताते हुए POST BOX की सुविधा वापस लेनी चाहिए। Should give notice about withdrawing the post box, post box वापस लेने की सूचना देनी चाहिए। Should refuse further renewal of the post box, post box के और नवीकरण से इनकार करना चाहिए, यानी कि उसको रिन्यू करने से इनकार किया जाएगा। May withdraw the post box without notice and without assigning any reason, बिना किसी सूचना और बिना कोई कारण बताए POST BOX वापस लिया जा सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, अगर कोई भी हमारे पास एड्रेस रेंटर है वो क्या करता है कि गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है जब वो POST BOX के लिए अप्लाई करता है तो POST BOX को बिना कोई कारण बताए और बिना कोई इंटीमेशन दिए, बिना कोई रीज़न बताए उसको विड्रॉ कर लिया जाएगा, वापस ले लिया जाएगा।
The renter of post box has to pay necessarily the post box के किराएदार को अनिवार्य रूप से भुगतान करना होगा। Rent of the post box, rent of post box and cost of keys, rent of post box plus cost of lock, rent of post box plus cost of lock and key. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हमारे पास rent of the post box. जो POST BOX है उसका किराया उसको क्या करना पड़ेगा, अनिवार्य रूप से उसका भुगतान करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया the system of delivery of postal articles in a bag which along with the lock and duplicate key is to be supplied by a renter is available at all delivery post office is called. एक थैले में डाक वस्तु की डिलीवरी की व्यवस्था जिसमें ताला और डुप्लीकेट चाबी के साथ किराएदार द्वारा आपूर्ति की जाती है, सभी डिलीवरी डाकघरों में उपलब्ध है, उसे क्या कहा जाता है। देखिए हमारे पास यहाँ पे किसकी डेफिनेशन है ये पूछा गया, POST BOX, post पिन, बिन, या फिर उसके बाद बोला गया है POST BAG, या फिर नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, सी POST BAG कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया when an article addressed to a post box number can not be placed in the post box owing to its size. जब किसी POST BOX नंबर को संबोधित एक लेख उसके आकार के कारण उसको POST BOX में अगर नहीं रखा जा सका है तो उसके साथ क्या किया जाएगा। The article will be delivered through postman, article को POSTMAN के थ्रू डिलीवर किया जाएगा। Notice will be served on the renter through the postman to take delivery of the article from the post office. यहाँ पे सेकंड बोला गया कि नोटिस भेजा जाएगा POSTMAN के थ्रू रेंटर को कि वो POST ऑफिस में आके अपने आर्टिकल की डिलीवरी ले ले। नेक्स्ट बोला गया an intimation will be placed in the post box and the article kept in delivery department. इसके लिए बाद में बोला गया हमारे पास कि POST BOX को क्या किया जाएगा, POST BOX में एक नोटिस रख दिया जाएगा, इंटीमेशन रख दी जाएगी, सूचना रख दी जाएगी आर्टिकल के लिए, और उसको क्या किया जाएगा, POST ऑफिस में वापस लाया जाएगा और डिलीवरी डिपार्टमेंट में रख लिया जाएगा। The article will be return to sender, या फिर आर्टिकल रिटर्न को सेंडर को वापस कर दिया जाएगा, रिटर्न कर दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा, अगर कोई भी ऐसा आर्टिकल आता है जो उसके साइज़ की वजह से, यानी कि उसका साइज़ बड़ा है, उसको POST ऑफिस बॉक्स में नहीं रख पा रहे हैं, तो उसको क्या किया जाएगा, एक इंटीमेशन रखी जाएगी और उसको जो आर्टिकल को POST ऑफिस में जाके डिलीवरी डिपार्टमेंट में रख लिया जाएगा, तो उसके डिलीवरी जो है वहीं से होगी। उसका नेक्स्ट क्या बोला गया हमारे पास, post bags are defined in the clause number. तो ये क्वेश्चन हमारा हो गया, जो हमारे पास POST BAG होते हैं कौन से क्लोज में आते हैं, POST BAG जो होते हैं हमारे पास clause no. 56 post office guide part 1 में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास, ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया हमारे पास, money order addressed to post box number should be. Money order को अगर POST BOX के नंबर पर संबोधित किया गया है तो क्या होगा, कैन नॉट बी बुकड, उसे बुक नहीं किया जा सकता है। Can booked at H O, head office में बुक किया जा सकता है, उसको बुक किया जा सकता है, नन ऑफ द अबव। तो अगर हमारे पास POST BOX नंबर यहाँ पे बोला गया कि POST BOX के नंबर के ऊपर अगर कोई मनी ऑर्डर भेजा गया है तो यह हमारे पास बुक ही नहीं किया जा सकता है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी, कैन नॉट बी बुक।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया what is the rent for a post box और post bag in a quarter. तो यहाँ पे बोला गया एक तिमाही में POST BOX या फिर POST BAG के लिए कितना किराया होगा, fifty, hundred, one, two hundred या फिर थ्री हंड्रेड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा A fifty rupees. Next question बोला गया the facility of delivery of mails through post bag is available at. डाक बैग के माध्यम से डाक वितरण की सुविधा कहाँ पर उपलब्ध है? All post office, all delivery post office, only head post office, none of the above. तो देखिए हमारे पास जितने भी डिलीवरी POST ऑफिस होते हैं सभी वितरण डाकघरों में हमारे पास जो POST BAG वाली फैसिलिटी है उपलब्ध होती है। यहाँ पे हमारे पास जो सही ऑप्शन आ जाएगी आ जाएगी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया which of the following articles are deliver through post box box. तो यहाँ पे देखिए आपके POST ऑफिस गाइड पार्ट वन में जितने भी आपको दिए हुए हैं कि इनको POST BOX के थ्रू डिलीवर किया जा सकता है उनको बिल्कुल याद कर लेना है। Fully prepaid unregistered articles, inland letter cards, post cards, fully prepaid registered parcel. तो निम्न में से किसे POST BOX के माध्यम से डिलीवर किया जा सकता है? पूरी तरह से प्रीपेड अपंजीकृत पत्र, अंतर्देशीय पत्र कार्ड, POST कार्ड, पूरी तरह से प्रीपेड पंजीकृत पार्सल। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पंजीकृत पार्सल को नहीं किया जा सकता। ऑप्शंस बोली हैं first only, first and third only, first second and third only, all of the above. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आएगा C, letters, inland letter cards, post card. अगर लेटर्स जो होंगे वो फुली प्रीपेड अनरजिस्टर्ड लेटर्स होंगे उन्हीं को किया जाएगा, रजिस्टर्ड वाले को नहीं किया जाएगा। IMPORTANT क्वेश्चन है यहाँ पे हमारे पास the period of rental of a post box commence from the post box के किराए की अवधि कब शुरू होती है? Day allotment of the post box, जिस दिन POST BOX अलॉट किया गया यानी कि POST BOX आवंटित किया गया। First day of the next month of the month of allotment of the post box. उसके बाद बोला गया है कि POST BOX के आवंटन के माह के अगले माह के प्रथम दिन से। First day of the month in which the post box is allotted, महीने के पहले दिन से जिसमें POST BOX आवंटित किया गया है। Day of application for the post box या फिर जिस दिन आपने POST BOX के लिए एप्लीकेशन दी। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा होगा हमारे पास C, first day of the month in which post box is allotted, उस माह की पहली तारीख से जिसमें POST BOX का आवंटन किया गया उस माह उसकी तारीख से आपके जो POST BOX के किराए की अवधि वो शुरू हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया intimation regarding change of business address of a post box renter should be given by the renter to the post master within. तो यहाँ पे बोला गया हमारे पास कि अगर कोई भी बिजनेस एड्रेस में चेंज करनी है, अगर कोई POST BOX का रेंटर है वो क्या करना चाहता है, अपने बिजनेस एड्रेस में चेंज करना चाहता है, तो इस चीज़ के लिए जो इंटीमेशन दी जाएगी पोस्ट मास्टर को कितने दिन के भीतर देनी चाहिए, thirty days, fifteen days, seven days या फिर नन ऑफ the work. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा हमारे पास विद इन सेवन डेज में उसको ये वाली इन्फॉर्मेशन देनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया post box facilities available at. तो POST BOX की सुविधा कहाँ पर उपलब्ध है? पहले हमने POST BAG का पढ़ा कि सभी वितरण डाकघरों में ये वाली फैसिलिटी उपलब्ध होती है। POST BOX वाली पूछा गया, all post office, post office determined by head of circle, head post office only, sub post office only. तो हमारे पास POST BOX वाली फैसिलिटी वहाँ पर उपलब्ध होगी जो हमारे पास हेड ऑफ सर्कल द्वारा जिनको निर्धारित किया जाएगा। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन आएगी आएगी बी।
The post bags along with the lock and duplicate keys is supplied by lock और डुप्लीकेट चाबियों के साथ POST BAG की आपूर्ति किसके द्वारा की जाएगी? Post office, renter, superintendent of post office, none of the above. इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा रेंटर के द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया if the lock and key are not surrendered by the renter of a post box to the post master within days of the expiry of the period of the renting of these post box is not renewed within the aforesaid period, the deposit will be forfeited. तो यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या बोला गया कि अगर हमारे पास एक्सपायरी डेट होने के बाद, यानी कि हमारे पास जो POST BOX की एक्सपायर्ड डेट है उसके बाद कितने दिन तक अगर लॉक और की जो है वो सरेंडर नहीं किए जाते हैं या POST BOX का जो किराया उसको रिन्यू नहीं करवाया जाता है, तो हमारे पास कितने दिन के बाद जो उसका डिपॉजिट होगा वो क्या किया जाएगा, फोरफिट हो जाएगा, जब्त किया लिया जाएगा। यदि POST BOX के किराएदार द्वारा ताला और चाबी पोस्ट मास्टर को POST BOX के किराए की अवधि की समाप्ति के दिनों के भीतर नहीं दिया जाता है तो उक्त अवधि के भीतर नवीकरण नहीं किया जाता है तो जमा राशि को जब्त कर लिया जाएगा। कितने दिन के बाद उसको फॉरफिट कर लिया जाएगा? Thirty days, fifteen days, seven days या फिर नन ऑफ the above. तो आपको एक पीरियड मिलता है कि आप पंद्रह दिन के भीतर उसको रीन्यू करवा सकते हैं या फिर ताला और चाबी जो है पोस्ट मास्टर को उसको दे सकते हैं, तो उसके बाद वो आपका जो भी डिपॉजिट होगा नहीं तो जब्त कर लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया any firm who desire to avail himself of facility of having his mail deliver through a post box should submit an application in writing in form prescribed for the purpose. कोई भी व्यक्ति जो डाक बॉक्स के माध्यम से अपने मेल की डिलीवरी चाहता है उसे इस उद्देश्य के लिए निर्धारित प्रपत्र में लिखित एक आवेदन प्रस्तुत करना चाहिए। किसे देना चाहिए? पोस्ट मास्टर, डिविजनल हेड या फिर सी पी एम जी। तो संबंधित पोस्ट मास्टर को देना चाहिए, कंसर्न्ड पोस्ट मास्टर जो भी होगा उसको देना चाहिए। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया what is the maximum period for which post master may prohibit the clearance of post box for the purpose of facilitating the sorting of mails. डाक की छंटाई को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से पोस्ट मास्टर किस अधिकतम अवधि के लिए POST BOX की निकासी पर रोक लगा सकता है? आठ घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, हाफ आवर के लिए, कि आधे घंटे के लिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हाफ आवर के लिए, आधे घंटे के लिए रोक लगा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हमारे पास if article is received addressed care of post box but the addressee has ceased to be the renter of post box the article should be. यदि लेख POST BOX के पते पर प्राप्त होता है लेकिन प्राप्त करता है POST BOX का किराएदार नहीं रहा है तो लेख के साथ क्या किया जाएगा? Deliver to addressee after ascertaining his full address, उसके पूरा पता लगाने के बाद उसको आर्टिकल दिया जाएगा। Return to R L O, return to sender, none of the above. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी, रिटर्न टू सेंडर, उसको सेंडर को वापस कर दिया जाएगा।